राश्टिय स्वेम सेवक संग, RSS के प्रमुक मोहन भागवत ने कहा कि अगर रविध्या में राम मंदिर फिर से नहीं बनाया गया तो हमारी संस्कृती की जड़े कट जाएंगी महराश्र के पालगर में विराठ हिंदू समिलन में भागवत ने कहा कि इसमें कोई शक नहीं कि राम मंदिर वही बनाया जाएगा जहां वो पहले था शायब जे तुटला फूटला ते रिपेर कर नाम सकाना ही नहीं तो महराश्र भागवत ने राम मंदिर का मुद्दा एक बाद फिर से कर्मा दिया है अयोध्या में राम मंदिर का पूरा विवाद आखिर है क्या इस पर एक नज़र डाले अयोध्या विवाद हिंदू मुस पर भगवान राम का जन्म हुआ था और आपको बता दें हिंदू का दाबा है कि राम मंदिर तोड़कर भावरी मस्जिद बनाई गई थी राम मंदिर को 1530 में भावर के सेनापती मीर बाकी ने गिरा कर मस्जिद बनाई थी नबे के दशक में राम मंदिर के मुद्दे पर देश का राजनितिक माहौल गर्मा गया था और अयोध्या में 6 दिसंबर 1992 को उकार सेपकों ने विवादित धाचा गिरा दिया था अयोध्या में विवादित जमीन पर राम लला की मूर्ती विराजमान है ये जमीन का पूरा विवाद अयोध्या का है क्या ये हम आपको सिल्सलेवार तरीके से बता रहे हैं अयोध्या में राम जन भूमी विवाद में 2010 में हाई कोट ने बड़ा फैसला सुनाया था और इस फैसले को सुप्रीम कोट में चुनौती दी गई थी फिल्हाल ये मामला सुप्रीम कोट में है क्या था हाई कोट का फैसला वो भी देखिए दो दश्मलों साथ साथ एकड विवादित भूमी के तीन बराबर हिस्से करने का फैसला दिया गया था राम उर्ती वाला पहला हिस्सा राम लला विराजमान को दिया गया राम चबूतरा और सीता रसोई वाला दूसरा हिस्सा निर्मोही अखाले को दिया गया और तीसरा हिस्सा सुन्नी वक्त बोट को दिया गया हाई कोट के फैसले को हिंदू और मुस्लिम पक्षों ने सुप्रीम कोट में चुनौती दी है तीनों पक्षों ने पूरी जमीन पर ही दापना दावा ठोका है और इस तरीके से ये पूरा मामला देश की सबसे बड़ी अदालत में जो कहना था सो कह दिया, जो सुनना था सो सुन लिया अगर अब भी इंतिजार है असल खबरों का तो फिर मास फिस्टों सुनवार से शुक्रवा रात नौ बज़े एवीपी न्यूज पर ये है एवीपी न्यूज आपको रखे आगे